साथ स्रिया काल मैं हाँ चंचल मनोर सिंग तुसी देख रहे हो अम्रत परसार अम्रत परसार दे दर्शका ना बहुत-बहुत स्वागता है आज जैसी इंट्रिवू कर रहे हैं अम्रत पाल सिंग वारस पंजाब दे मुखी बारे के की उना नू पार्लियामेंट विच ले जा के मेंबर पार्लियामेंट दी सोंच चुकाई जाएगी या नहीं और एदे जेडे कनूनी पक कियान क्योंके बैं कहीं वीडियो कीतियान तो मैं एही उचित समझा कि मैंनू किसे वकील जडे सीनियर वकील होनू ना नल मैंनू गाल करनी चाहे दियो ओ दसन क्योंके कनून ना मामल है इसकर क्यार जैसी आयां राज बिंदर सिंग जी सीनियर एड़ोकेटन पजाबेंडर रियाना हाइकोट दे और इना दी खुबशूरती है के हुमर राइट एक्टिविस्ट भी हां इना दे पिता जी उन्दे सी जस्टिस अजी सिंग बैंश जी उन्हा ने हुमर राइट्स ली लोकां दे अखाली बोध लड़ाई किती जस्टिस भी किती उसतों बाद जदो रटार होगे ते एक्ट सुच जे टांगनाला अपना पर्ज नबारें के हुमन राइट्स दे मुद्यां ते केस भी लेंदें, मदद भी कर दें, ते एक्ट विस्ट भी हैं, तो असी एस काल नू ठीक समझा, के एना तो बेतर कोई वकील नहीं हो सकदा, जेडा के सानू एस मुद्य बारे दस से, तो तो अड़ा बहुत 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 शुक्रिया जी तन्वाद है, तुसी साधी बेंती कबूल किती है, ते सानू टैम देता है, बीजी बड़े हों, ते ए दसो भी अमरत पाल सिंग मेंबर पार्लियमेंट दी सों चुकन लें, केडा टांग अपनाए, के जेल चो बारा है वैसे ता, जीडी मिनिस्ट्री है, पार्लिमेंट अफेर्स दी, उना दी ड्यूटी है कि जिनने भी रिटर्न कैंडिडेट्स है, अलेक्टेट हो गए, अलेक्शन कमिशन नोटिफाई कर देंदा है, उस तो बाद सबनो बलाउं देने, ते फिरो सबतो पहला प्रोटम स्प जाए जाए, ते इस केस विच भी मिनिस्ट्री ऑफ पार्लिमेंट्री अफेर्स दी रिस्पांजबिल्टी बंजन दी है, कि सारे कैंडिट्स नो उत्थे बलाए, ते इस्पेशली जेड़े अपनी मरजिना नहीं आसादे, जेड़े जेल वीच है, उना दा इंजाम भी उन एक ता है ना कि तुस्से किसे अफेंस्विच ना हो जाए, इक एवी है कि जे तुस्से अलेक्ट हों तो बाद साथ दिन बिना कारण बिना परमिशन ले, हाउस दे, एपसें रहन दे हो तो थोड़ी सीट चले, थोड़ी सीट चले, इस करके यह 100% जरूरी है, कि सारे रिट इसलिए बाद जानदा है, क्योंकि जे उना नो तुसी पार्डिस्पिट नहीं करन दे ता फिर ता इक इन डाय ले तरीके ना सारा मैंट तुसी खतम कर साथ इस करके यह जदो स्पीकर एलेक्ट हो जाएगा, फिर स्पीकर दे रिस्पांसिबिल्टी है कि कोई किसे मेंबर नो अटेंड करन ले, जा उनो बोलन ले, कोई भी अथॉर्टी देश नी रोके ना, ते उनो ड्रावे ना, ता ऐसे करके जेत उसी जेल विच भी होंगे, फिर भी थानो हाक है, पार्लेमेंट दे बसेलिगे पार्टिस्पिट करने, इना ते जेड़ा नैशनल स्क्योर्टी एक्ट भी जून च जेड़ा रीविव होना है तेन मीने बाद, तुसी की समध्यों भी जेड़ा नैशनल स्क्योर्टी एक्ट है, कि एना होते लगना चाहिदा सी है, वोजी कोई उना दी, अधिवती है कि भी ए भी पजाब गोर्मेंट दी, ते सेंटर दी, मिली पोगत जे वोजी को अनलाफ लेक्ट इस प्रवेंशन एक्ट हैगा, थोड़े को एड़ी वड़ी पीनल कोड है, थोड़े को स्पेशल एक्ट है, थोड़े को पता नहीं किन नेक नूर ना हो लोकर नो अरेस्ट कर लेगी, प्राय कर लेगी, उस्ते वावजुद तुसी तुसी उना अरेस्ट करके उननों उना दे हक ऐदा मुझने बरकला रख दे कि कुट ऑड़े को अननों हक जमान दा है, फेट उसफी साबत करन दे, जे तुसी तुसी साबत करन दे, उननों सजाव होएं दे, दो साल तो सजाव दे ना लिए और डिस्क्वालिफाय होजा ने ते अंडर यूए पी ता चाहे फाइन लगे ताम ही डिस्कौलिफाय हो जाना सी, तो उस्ते वाब जो तुसी क्यों ना नो प्रवेंटिव डिटेंशन एक्ट था ले लाया, प्रवेंटिव डिटेंशन एक्ट ता ओ एक्ट है, जित्थे थौन नो सुस्पिक्शन है कि जे बाहर रहे, जो बाहर रहा ता कोई एहोजा काम करेगा जड़ा किसे उफेंस भी तौंदा नहीं बड़ो ना देश नू खत्रा होसा था उना जिद्धा हम तुसी तुसी ट्रेड जूने लीडर देखे हो थी एनना इंफ्लेंस होए कि वो स्ट्राइक रादेगा पूरे रेल बेंदेगा उना लागता में तुसे उन्हों नाशनल स्कूर्टी एक्टि रिबांद कर लो कि उन्हें उफेंस नहीं किती वो दा हक एक और स्ट्राइक दबटो ऑसेंशल चेडियां सप्लाइज है उन्हों डिस्ट्रॉप्ट करसा था देश वाई उना दा परपस था एह है ओ जड़े इन्हें पॉप्लर इंफ्लेंशल परसन जेने की कोई क्राइम भी ने कर दे तुसे उना किसे उफेंस जंदल नहीं रख सा दे मगर उना दी लेजिटिमेट एक्टिविटीज ना एह हो जा अंड्रेस पादा होसा था जार्ज फर्नेंडेस बिल्कुं जार्ज फर्नेंडेस दे बड़ी बड़ी एक्जेंपल है कि उन्हें लास्ट आल इंडिया रेल्वे स्ट्रीक होना नहीं कराई से तुसी तुसी ऐहो जी सपोस्स तुसी इन यह इन्फ्लेंशल हो कि तुसी जनरर्ट्री पिरा दो सारे कंट्री दे बिच भी ड़ूविट्फेंस फोर्स दीच क् नहीं हो नहीं हुद थीदिक्ट है नियुकों प्रेवेंटीज दर्ग लेंगे तुसित नहीं है कि रिल्कुल प्रिटिकल नहीं है यह इन श्पेशिल भलतान नहीं है मगर उनीस अपंजाब इस बनेया सी सब तो पहला उनने ओधो भी प्लिटिकल रीजन करके यूज किता सी एक इगो पहला पहला प्लिटिकल लीडर सी जिटे इस्पाइट अफ नेरू ने पटेल होंदे होए उनने ने ने से धले एक इगो पहला नूरेश कि तो शरुआत तो नेरी प्लिटिकल लीडर्शिप है एन ऐस से ते के नैशनल स्केर ओधो नो प्रिवेंटिव टेंशन एक्ट है ओदे बड़ी बीमान है नेरू दे ते वक्त शुरू तो ही एन ऐसे मिस्स गांदी ने मिस्सा यूज किता सी ओधे पची साही लीडर नो रोकता सी फंट केंद ने खिलाब को ओफेंस था है नहीं से जिया आपकाश नरायर में पगड़ लिया से ओवी अंडल में ट्रेंस ओवी इतना दा एक्ट सेजी से नीप ले जड़ा नेशनल स्क्यूर्टी एकता है एवी ओधा ही नवा रूप है ना जी उनने सब शूफ है ना इसको दिलील है न अपिल है ना दून एक्साल कोई सुनवाद ने लिए मगर ये दा मैक्सिम पीरिड भी इकसाल ही है एक साल पीरिड होगे ओपूरा होगे तुस्सी फिर उन्हों एक नवा और्डर पास करता है ये दा बिल्कुली निजाइज भी है गैर कनूनी भी है गैर कनूनी भी है कियल दे अंदर तुसी मवाइल जूस कीता है इनना देशनों की खत्रा होना तुसी कहने है थोड़े हाकविज लोग की प्रटेस्ट का रहे ने थोड़े देश ते बार भी लोग की प्रटेस्ट का रहे ने वीडियो पा रहे ने कि अमरित पालनों छड़ों कि अमरित पालन और जदो तुसी प्रवेंटिव डिटाइशन देवी चौनू अलेक्शन दा हक है और जित्या और जित्वी गया और हाईस्ट मार्जिनल जित्या पर दानमा तो ज्यादा मुट्टा लेगे जित्या है ओनू तुसी को कि देशनी खत्रा है फेटता तुसी बिल्कुल पीने गलत होगी जदो कि यो उस हाउस्ट मेंबर मान चुका जिएगा की देश्टा सप्रीम कनून मनादा है जिदे अगे सरकार नों भी चुगना बेंदा है पाल्लेमेंट सरकार तो भी उच्छी है इसके अंदरी गर्वर्मनट होता है गर्मनट रहन दिजाता है पाल्ले तो यह दे बेच जड़ी पञ्याब सरकार है, उदी मर्जी ना लो रहा है, क्योंके डिस्टिक मज़े स्टेट रिकमेंड करता है, N.S.A. के नैशनल स्क्यूर्टी एक्ट ला जो जी, यह दे बेच कनाइमस ही है, क्योंके जड़ा उन्हों डिवड़ू कड़ पे जया गया है क्योंके विश्वाष अपना प्रगटाया है, और उन्हें जोन लड़ी है, पहले ते वो कह रहा सी कि मैं पास्पोर्ट है, ते कागज डाकुमेंट है, ते होर भी कंसिचूशन बारे भी हो जेडियां गल्ला कह रहा सी, वो ते हुन पिछे रहा गियां, उन्हें ते ओ थी उन्हें ते कह रही ता भी मैं ये इस कंट्री दी इंटेकरटी नू जेड़ा सीक्योर्टी नू सारी नू मैं इनू पुचान दे विच पूरा साहियों माला, ओता हिस्सा है, ट्रू फेथ हैं अलिजिएंस वे कंसिचूशन, ओता हिस्सा है कि तुसी देश दी सब्रैनिटी हैं इंटेग्रेटी नू दे रख्या करो भी उना दी सब्सक्राइब तो बाद एक देश दू तोड़ना चान दा है ये ता गल मोग गई इस करके आपे उसकी मोग गई है कि तुसी कहरें जी खार इस्तान दा जा देश दू तोड़ना चान दा जा ज्या उन्हों को इस दू केड़ी सिंपल गाल करना है कि ऐसे एक लग खालिस्तान वाना सब्दाने तरीके नाल वो हले भी आज दे आज दे कनून दे मुताबिकी बिलकुल कनून उन्हों अजासत देंदा है केड़ी सभिज बैनों क KP आज ऐसे इनू परोगे 25 कनून दानों कि जरणा केड़ा केस चलिया सी थिसी माणदा हुनानु जरच बंदकर्ता हिसी खालस्तान दे बुद्दे ते और उन्हों स्प्रीम कोर्ट ने कि आपई खालस्तान मंगना कुई अवो जह केड़ा केस ने दस क कोई दस अथॉरिटीज है जेड़े केंदे ने एक करनल परताप हुंदा से उनना ने खाल साराज पार्टी बनाई से बड़ दा सिद्धा अबजेक्ट सी कि असी कोई अनलाफुल काम नहीं करना असी सर्दान दे मताबक प्रॉपगेट करना है यह नू फिलाउना है पार्लिम पूरी ताकत है डेशनी ट्रिटीर नो अध करना यह बना पर की तो है ऐसे तयार मंगना का सिप अब्र छालेक्ट Search on तो थादीaş सामना सिव 쓰ंदाब कराई ना माहानसाब थे ख्लाफ था बहुत इंताने केस बने हैं और हरवारी कोड ने उन्हों रिलीफ देती है मेरली ए कहना कि जि खालिस्तान जंदाबाद कहना है जहां एहोजे नारे लाउंदा है ओ को फैंस नहीं बना था स्प्रीण कोड ने भी पचानने वे दिश्किया हो ए मिस्स अपजान में जे केड़े केस चुकिया है जो दो मिस्स गांदी नूँ असेसिनेट कीता सी ते दो मुड्या ने सेक्टर सतारा में जागे चंदी गड़नी नारे लाए सी हिंदुआ दे खलाफ भी खालिस्तान दे हाक वीच भी ते उना नारे दे बेशते होने केस चला रखतान ही क्या है कोई क्या है साफिल कोई सबस्क्राइब एकन जाख भी खता अगती है वह में य कुद्र से चलाए जो दो दो यस था से जो क्या हैर के वह था ते और हदा रहा लाले हो जोजो और भी खेस्ट सावाट आशाओ घया नारे लाकि आपा खिकल्सी ये मैं पाड़ा इस मुद्दे ते के अमरत पाल सिंग नो सौं चुकंड दे प्रोसीजर नो कंप्लीट कर ले अते क्यूंके उनो मेंबर पार्लियमेंट डेजिगनेट हो गया है लेक्ट हो गया है तां उस नो नेशनल स्क्योर्टी एक्शों छोट के में मिल सकती है उके में आज जाद हो सकता है बाकी ते क्रिमिनल केश चल दे रहें कोटांच उन्हां जो दी बेल होंदी है के नहीं होंदी भी उन्हों दिब्डुगर जेल चोट मिले अम्रसार के इस दरजन ते अम्रसार दी जेल जाज है और पार्लियमेंट दी ओथ भी ले जे उसनों कनून अलाओ कर है ताँ जो दी जेड़ी जिती होई सीट है वो बस सके जेकर उन्हों उन्हों ओथ नहीं लेंड दीती जाएगी जिम्हें के तुसी कनून दसे है कि जे तुसी तेन मिने तक इनेड़टेंटली और एड़टेंटली मिस कर दे हों प्रसीडिंग्स आफ दी टॉर्लियमेंट और राजसवा ते तौड़ी जेड़ी मेंबर्शिप है एक खार्ज कर देती जान दी है स्पीकर नो एस दा अधकार है तो एदे ते थोड़ा चाड़ना पाओ साथे दर्शका नो दसो के एस मुद्दे दी जेड़या एस बारे बोता नहीं पता जेड़ी कुसी मैंनो आज लगसी है मैंनो भी नहीं सी पता मैं ऐसे करके तौड़ेकूल आया कनून दान कुल कि कनून दान दा इड़या समझ्द जान कारी हूं दी है कनून आदी भड़ी विशाल हूं दी एस मुद्दे दसो जोगे दई तई देव हम इन नेट पादे नए ते लिए दुए है का सथ उस टेक्निकल डिफिकल्ट तो निकल सकते हैं, मगर जिए उन्हों अब्यूस काना चाहना, चलाकी काना चाहना, तो इसे ग्राउंड ते खतम कर साथ है कि यह सारतिन आया नहीं, नहीं, मेरा ख्याल है भी मैं चलाकी दाशा केसली नहीं कर दा, क्योंकि नामीनेशन पेपरा मे प्राउंड देटेंशन भी होए कि जेकर कोई बना डेमोक्रेटिक सिस्टम जेडा साथ है, वो टांदा सिस्टम दाइस्सा बना ते उन्हों बन देता जाए, नहीं, तुसे जे मैंडेट नू रिस्पेक्ट लन देओ, जे मैंडेट नू अकसेप्ट कर देओ, तो रव्वे फेस्ट काइद वेजा सुपींग काइद वेजा जाए, गैर कनून देओ मगर साथी प्राउब्लम ही है कि ते हाई कोट एन्ही देर ला देंदी है, एक साल दा टेंशन पेरिइड होंदा, एक साल तो पहला फैसा नहीं होंदा, इसकर क्यों खत्म हैंदा है, साल तो बद फ्रॉड कहने है अपा इन्हों लीगल टामिच फ्रॉड ऑन दा कॉंस्टिशूशन जाना में जेड़ी तुसी गल कह रहे हूं जेड़ी उधी एक साल दी नैशनल स्क्योर्टी एक्ट विचे डिटेंशन होर बदाई है पन्याब गोर्मेंट ने अमरसार दे डिप्टी कमिश जेड़ा के डिस्टिक मजश्रेट हंदा उधे को लथार्टी है उन्हों तुसी फ्राड भी कह रहे हूं ते गल्त भी कह रहे हूं असी कहने के उन्हों एट टर्म है कि कई वारी तुसी अपा कहनें एक एक प्रॉड ऑन दा कॉंस्टिशूशन दी इंटेशन तो ब्यार यह से करके इन्हों बड़ी बारी इस्तिमाल कर दें लीकल टर्म देविच जदो आरूमी कर दें कि जहां अब्यूज आप पावर हुए है एक करने बॉल एकसेज़ पावर हुए है और फ्रॉडुलेंट एकसेज़ पावर इसलिए है कि लॉई पर्मिट नहीं करते है एकसा त आई है यह इस एकस्पेक्टेशन दे विच कि ओ पार्लिमेंट वी जाके पार्टिसमेट करेगा और डिमॉक्रिसी चे सब तो चंगा तरीका है कि सारी यह एकस्ट्रीम अपीन रखन वाले हैं जो तो सी पार्लिमेंट विच और ट्रांस्वर्मेशन होंदी उस बंदे लेग है कि सिर्फ तक्के ना चीजान ठीक नी होंदी है तो एनो रीजन डिबेट करने पैंदी है तो एनो अपने विचार तेकर ना पेश करना पनदा जैने साहे लोग सुनन और फिर लोक आंदा है दूरी कानून कस तरह बंदा है कि थोड़े कंसेंट ना ठोड़े दलीला ना ठ इननों वोटां पहियां जी चार लख चार जार चार सो ती वोटां पहियां और मार्जन में तो अनूं दसे है उना दा है गया एक लख स्तानवे आजार सो प्राइम मिनिस्टर दे मार्जन तो भी जयदा हुण इत्से स्वाल यह पैदा होंगा है कि उना ने एक एड़र्टाइजमेंट दिती है अजीत भी छपी है मैं उदे बेश दे वीडियो भी कीती है उदे पेच उना ने किया है कि जड़ी वोटां वाली स्पेस है चाहे एक सीट सी जिती है जाते रहां जित लिए दा सी बहुता फरक नहीं पा सकते पार्लियमेंट से जड़ी के पंसो तरताली जा पैंताली सीटां दिया हौस है पर इस स्पेस भी सानूं वेस्ट नहीं करनी चाहे दी इस करके मैं अलेक्शन लड़ी है उन्हें फिर एबी अगे एक अपनी जेडी उन्हें मान लिया के जेड़ा डेमोक्रेटिक सिस्टम में इजे नाल सानूं अपना काज बदाना चाहिए नाले जेडी एक हिस्टोरिकल ब्लंडर समिर सिंग महान जी ने किता सी इती नाइंदे विच पार्लेमेंट इच नॉट जाके तेखो ओस्वेले मिनोरिटी गवर्मेंट सी थोड़े को दस एमपी सी तुसी कुछ भी छोट शोड़ी हैं पिंजाबियां प्रावल्मा अराम नाल नेगोसेशन नाल सॉल हो सा दिया से अज चंदिगर्द मस्ला की सी उस वेले जब पार्लेमेंट थोड़े सरकार थोड़े ते डिपेंडेंट हो एच छोटा पाने ना मुद्धा वी रिजॉल्व हो सा सी जो सेंट्रल केंद्रे सरकार ते मिजॉर्टी ना हो वे उन्होंनों चार नारिसमर आउनों चार एमपी ख्रीदनें पैसी पंजाब जा ता कि तो सरकार मिजॉर्टी तो मजॉर्टी वचाई सी तो उन्हा हालाता में जैसी पार्लेमेंटर ना जाएगे और जैड़े सारे पंजाब दे मुद्धान दे बारे गल्वी ना करिए तो रिजॉल्व ना करिए तो यह बिलंडर दी कैटेगरी चाहूंगा नहीं तो उन था एक एमपी काउंट कर रहे हर एक एमपी दी वोट हर मुद्य तें इंपॉर्टेंस कर दी है थोड़े यड़े कदूर बननन गए जा पर्पोस करनगे एक एक वोट ना हरनगे जा जितन गए बेह साहब जी मैं दर्शका नू दसना चानना के बेह साहब सीनियर एड़ोके कि अम्रत पाल सिंग्ग उरा नूं सिम्रंजी सिंग मान दी जड़ी पार्लियामेंट चीक दस सीटां जितके गेसी उदे तो सबक सिखना चाहिए और जड़ी उनने एक सीट हूं जिती है उना को लूं मोक है मनियार्टी सरकार है उननों मोक के मताबक प्रेक्मेटिक अपने विचार भी दे सकन तुसी ऐही कह रहे हो ना देखो छोट-छोटी मुद्धे पार्लियमेंट रिजॉल्व करसा दिया बॉर्डर खोलना ट्रेड खोलना पाने दा मुद्धा चंदिगार दा मुद्धा होड़ छोट-छोट-छोटी रेड़े तुसी कहने होली सिटी बन जान ना मान जान एक इन्हें छोटे मुद्धे पार्लियमेंट ले और उस विले जे तुसी पार्लियमेंट जाके ये ना मुद्धा निगालना करो और ओ मुद्धे करो जिदा कोई सिद्धा पार्लियमेंट दे को रिजॉल्व नहीं है तुसी ये मंगों की खालिस्तान मंगन दे हाक जिनी ओधनल की होएगा जो भारतिय जंता पार्टी चांदी है वो चांदी है कि देश डवाइडिड रहे पंजाब इच हिंदु और सिख्वाइड रहे देश विच मुस्लमान और हिंदुवान डिफरेंस परता रहे तां कि आसी मजोर्टी का फायदा लेकर मज मजोर्टी कमेंट तो फायदा कासी वोटिंग नू रिग कर दा रहे एक एमोशनल रिगिंग होंदी है और दस साल तो रिगिंग कर रहे ने वह अपने मुद्द दी गाल नी कर दे एंप्लॉइमेंट दी गाल नी कर दे एक नौ मिस्ती कर दे जे साधी लीडरिशिप यही ग पर दे लिगिंग अवे इस पेशल स्रेटर्स मिले एथे टर्राइजन दराण जिना लॉस ओजाओ लोन माफ कराओ यह गल्ला पार्लेमेंट सिद्धी कर साधी कोई भी डिपेंडेंट गर्मेंट कर साधी है मगर जे तुसी सारे रियल मुद्द चट के एक ओह जे मुद्द पर दो पता है कि फोर्सी वेवल फ्यूचर लाइग ए पॉसिबल निया देश लिए त्यार करना पेंदा देश नेशन करेट नहीं हुंदे नेशन नो कई साल लानों पूरे देश नों पर देश नों करना पाएगा जिए तुसी आज चानने हो कि खारिस्तान बने तो पुर कि में जाओंगे बिल्कुल तुसी बॉर्डर कॉस कर जाने हो सवधान दा कॉंसिशन दा आर्म स्टागना तुसी ब्रीच कर देओ ओ उता सिंपल निया ही खत्म हो गया बाएग फोर्स तुसी को लेंदा हो इरा दुनिया हम ची खत्म हो गया इस्राइल वार का मुल्ट चाह अलमस्ट इंपॉसिबल दे लाइंगे जाने हैं जाए एक ठ्राइटिकल इस्टे अडे रहना एए मेजर चोईस है बैंसाब ने कही सानूं बढ़ियां कनून दे बाक्तों नवियां गला दस्यान एजडी एना खुबसूरत शब्द यूज कीता है ना ने के इमोशनल रिग आज तक मैंनों लगदा है साड़े दर्शकान नहीं बदा भी एमोशनल रिगिंग कर रही है जडी साड़ी रिवलिंग पार्टी है पार्ती जनता पार्टी सो आज दी एस इंट्रिव नूं मैं समाप्त करदा हुया दर्शकान नहीं दसना जाना के जो बैंस साब ने नमें सवाल ते सुजा दिते हैं कि तुसी एक जेहे टांगना लापनी आजिटेशन रखो जेडी के तो अड़ी कमुनिटीच भी कबूल होए और नैशनल लेवल ते देश वीच भी कबूल होए और ये बड़ा टाइम लगता है कि जेकर तुसी वखरा मुल्क बढाना है देश ब अपनी कम्मुनिटी नहीं कर नहीं बेगा मेरा ख्याल है सानु गुर्णानक देव जी तो मी बहुत कुछ सिखना चाहीदा है उनने जो सानु संबादा संकल्प देता है और सारे हिंदोस्तान वीच उनने कॉम्फिर के नाथा नाल योगिया नाल भी उनने संबाद कीता है और और एरान तक गेव और मक्ये मदीने तक भी गेव मक्ये मदीने चहु हुटी कं सिरफ दो नान मुस्लिम गेव उनने जो एक गुरु नानक साबन, उनने जो सानू एस संभादा संकल्ब दिता है कि गाल बात रहीं बैठ के तुसी मुद्यान उन्य जिठो, सानू एस पासे भी त्यान देना चाहिएदा, आसी बोट तनवादियां राजबिंदर सिंग बैसुरा दे, के उनने सानू टैम दिता है, और साड़े दर्शका नू एस अमरत पाल सिंग दे चुने जान मेंबर पार्लियमेंट अते उना दे ओथ लेके MP बन तक दे सारे प्रासस बारे जो कुमन के रियान उना दे नवे नुकते दसे मैं उमीद करदा के अमरत पाल सिंग जी जेडियां एक नूनी कारवाईयान उना नू समझ के अपनी सीट बचाणगे और अपना थोड़ा जया जिमें उना ने विचार बदलिया है के वो डेमोक्रेटिक सिस सब बनेन पहली वरी चोन लाड़के उना नू थोड़ा जया हो रेस नू के रेनू मिशाल करना चाहिदा है अते पीसबूल टांगना उना नू जो भी उना दे विचारन उना दा परचार करना चाहिदा है मैं उमीद करता है के साथे दर्षका नू एज एडिया से आज इंटर्व्यू लईए बड़े मत्तपूरान मुद्देत लईए यह पसांद आएगी और मेरी आप जीनू गजारश है के तुसी एस वीडियो नू वाद तो वाद आपना शेयर करो दोस्ता नाल, मित्रा नाल, स्वनिया नाल अते होर भी जैदा इनू शेयर करो ता जो ए जो कुनूनी जो कारवाई है जा कुनूनी जो स्तिती है अमरत पाल सिंग दे केस दी के ओ चुणे गए हान पर उननों ओथ लेगी की की करना पेगा एस दी असी बहुत शुक्र गुजारां बेहन साब दे शुक्र बहुत बहुत तन्वाद, सत्स्रिया कार्थ